वाज़त दोस्तो आपने कई तरह के फल देखे होंगे वह आपने उन्हें खाया भी होगा परन्तु कि आपने कभी 33 लाग का खरबूचा खाया है? क्या आपने कभी डब्बे की तरह दिखने वाली महंगे तरबूचे को खाया है? क्या आप जानते हैं कि जुनिया का सबसे मेंगा फल कहां मिलता है, शायद आप ने इन फलों के बारे में कभी सुना ही नहीं होगा तो बने रहिए हमारी इस वीडियो के अंदर क्योंकि आज हम आपको दुनिया के सबसे स्वाधिस्ट वहां महले फ़लो से मिलवानी चा रहे हैं तो चलिए शिरू करते हैं अपना ये मज़िदार वीडियो दोस्तो वैसे तो नासपती आपको बहुत ही जादा पसंद होगा और आपने इसे कई बार खाया भी होगा लेकिन जरा इस बुद्धा शेप नासपती पर नजर डालिए जो की लाफिंग बुद्धा की शेप का है दोस्तो इस नासपती की खोच करनी में दगभग 6 साल लगे थे दोस्तो नासपती के इतने युनीक शेप बेकारण इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है जिसे सुनकर सायद आपके कान खड़े हो जाएंगे एक बुद्धा नासपती की कीमत 600 रुपे तक होती है वैसे इसकी युनीक शेप का राज यह है कि जब ये नासपती छोटे होते हैं तबी इनको एक काज के ढ़ाचे में रख दिया जाता है और ये नासपती उस काज के ढ़ाचे की तरह ही बढ़ने लगते हैं इसे दिये इस नासपती का अकार बुद्धा जैसा ही होता है राज़ ये फल केवल चायना में ही मिलता है नमब नाइन डिगो पॉन ओरेंज दोस्तों राज़तो संत्रा बहुत ही आमफल है जो कि हमें आसानी से मिल ही जाता है लेकिन जिस संत्रे की बाद आज हम करने जा रहे हैं वो आपको केवल जपान में ही मिलेगा वैसे अगर आपको संत्रे खाना पसंद है तो कभी जपान में पाई जाने वाला डिगो पैन ओरेंज को ज़रूर खाईएगा क्योंकि ये गनिया का सबसे टेस्टी ओरेंज बाना चाता है लेकिन उससे पहले इस संत्रे की कीमत भी जान लीजिए हो सकता है कि इसकी कीमत जानने के बाद आप पूरी तरह से शौक हो जाएए क्योंकि इस एक संत्रे की कीमत 1000 रुपें के आजपास होती है क्यों दोस्तो उड़ गये ना आपके होश रसे ये संत्रा दिखने में किसी आम संत्रे जैसा ही होता है लेकिन इस संत्रे के उपर अजीब सा उभार देखने को मिलता है जोके इस संत्रे की असली पहचान है दोस्तो हमारे मार्केट में मिलने वाली स्ट्रोबेरिस का रंग वा स्वाद इस स्ट्रोबेरि के सामने पानी कम है क्योंकि ये strawberries जितनी ज़्यादा महमी होती है उससे कई ज़्यादा टेस्टी भी होती है क्योंकि इन strawberries की कीमत 500 रुपीज पर पीस होती है ये strawberries Japanese लोग जादतर गिफ्ट देने के लिए स्थमाल करते है ये strawberries हमारे बजारों में मिलने वाली strawberries से साफी ज़्यादा अलग होती है वैसे इसके महंगे होने के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है ये strawberries naturally खुद इतनी बड़ी होती है और कई दिनों तक स्टोर करके रखी जाती है वैसे तो दोस्तो बजार में मिलने वाले लाहण और हरे सेबो को तो आप सभी ने खाया होगा और खाये भी क्यों ना ये होते ही इतने हेल्थी है लेकिन क्या आपने कभी दुनिया के सबसे महगे ब्लैक डाइमड एपल को खाया है वैसे तो इसका नाम ब्लैक एपल है लेकिन इस एपल का रंग बैगनी टाइप का होता है इस ब्लैक एपल की कीमत जानकर आप हैरान रह जाएंगे तिब्बत के बगानों में उगने वाले सेब की कीमत 500 रुपीज प्रती सेब होती है ये खास सेब केवल तिब्बत में ही पाई जाते हैं क्योंकि तिब्बत में दिन वा रात के तापमान में काफी जादा अंतर होता है जिसके करण ये सेब और इसका रंग काफी अलग दिखाई देता है नमबर सेक्स, क्यूब्ड वाटर मैनन दोस्तो कर्मियों का मौसमाते ही, हमारे मार्किट में वाटर मैननी बारिश हो जाती है और शायद ही कोई वैक्ती होगा, जैसे ये रसीला फल पसंद ही नहो तकिन आज हम बजारों में मिलने वाली गोल मटोल वाटर मैनल की बात नहीं करेंगे बलकि बात करेंगे दुनिया के सबसे महंगे तरभूज की जिसके शेप कसी डबे जैसी होती है हाँ दोस्तों ये स्क्वायर शेप कावा दिखने वाला बाटरमेलन दुनिया के सबसे महंगे तरबूजों में से एक माना जाता है जिसकी कीमा सुख कर आप दातों तड़े उंग्या चबा देंगे इस तरबूज की दीमत साथ हजार रुपे के करीब होती है और इसका वजन कम से कम पाच किलो तक होता है बैसा तो ये महंगा तरबूज केकुरेशन में ज़्यादा काम आता है क्योंकि ये खाने में ज़्यादा टेस्टी नहीं होते और ये फल केवल जापान में ही उगाए जाते है दोस्तों अंगूर की इस परचाथी को टेवल ग्रैप्स के नाम से भी चाना जाता है रोबी रोमन ग्रैप्स हमारे बजारों में बिखने वाले अंगूर से चार गुना बड़े होते हैं इस एक अंगूर का वजन 20 ग्राम तक होता है इसकी खास बात यह हैं कि अंगूर एक समान होते हैं ना कोई छोटा और ना ही कोई बड़ा सारे के सारे अंगूर का साइज एक समान होता है। वासे तो इस लाल रंग के दिखने वाले अंगूर की कीमत 35,000 रुपे प्रती गुच्छा होती है। लेकिन 2020 के एक आउक्षन के दोरान इस एक गुच्छे पर लगढ़ आठ लाग की बोली लगी थी। दोस्तो क्या आप आठ लाग के अंगूर को खाना चाहेंगे हमें कमेंट में जरूर बताएं। तो दोस्तो दिल धाम कर बैट जाएं। दोस्तो जपान के अंदर उगाए जाने वाला ये आउम जादा खास होता है क्योंकि इसे एक खास मौसम में उगाए जाता है। पीला दिखने वाला खुबसूरत आउम काफी जादा महगा होता है। इस आम को खरीदते समय तो अच्छे अच्छे अमीर व्यक्ति के लिए पसीने छूड़ जाते हैं। वैसे हम आपको बता दें। आक्शन के दौरान इस आम का एक जोड़ा दो लाग से लेकर टीन लाग तक का बिग गया था। नामबर थ्री शिकाई जी एपल। राज़ तो एपल हमारे सेहत के लिए काफी जादा अच्छे होते हैं। लेकिन इस सेव की कीमत सुनकर कहीं आपकी हालत खराब न हो जाए। तो दोस्तों सिकाई एपल की कीमत पंद्रा सो रुपे तक होती है। और एक आम इंसान इस एपल को लेने से पहले भजार बार सोचता है। राज़ सेव का इतना महगा होने का कारण इसकी ग्रोफ का प्रोसेस होता है। जब ये एपल बड़ा होता है तो इसका काफी जादा ध्यान रखना पड़ता है। और बजारों में उतारने से पहले इसे सहद में डुबा कर साफ किया जाता है। जिसके कारण इस सेव का स्वाद दस गुना जादा बढ़ जाता है। वैसे तो आपने इस स्क्वाइर की शेप के तर्बूच को तो देखी लिया होगा। लेकिन इस तर्बूच से जादा मेंगा ये डैंसुक वाटर मैलन है। जिसका वजन दस से लेकर 11 किलो तक होता है। ये तर्बूचा काफे जादा बड़ा और रसीला होता है। वैसे इसे उगाने के लिए जपान के किसान राट दिन मेहनत करते हैं। लेकिन एक साल में 100 से जादा डैंसुक वाटर मैलन नहीं उका पाते। और इस वाटर मैलन को बजार में नहीं बेचा जाता। बलके इसका ओक्षन किया जाता है। और ओक्षन के तोराँ के वाटर मैलन 4 से 5 लाग तक का बिखता है। दोस्तो इसकी कीमत को इतनी जादा है कि आप और हम इसे लेने के बारे में सोच की नहीं सकते। लाज़त गर्मियों के मौसम में खरबूज हम सबी खाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी 8 लाक रुपे का खरबूज खाया है। मुझे पता है इस खरबूज की कीमत सुनकर आपके होश उड़ गए होंगे। युवारी किंग मैलन नाम का ये खुशूरत खरबूज के वा जपान में ही उगाया जाता है। इससे स्पेशली जपान के अमेर लोगों के लिए उगाया जाता है। जपान के एक आउक्षन के दोरान युवारी किंग मैलन की कीमत 33 लाग तक लगाई गई थी। दोस्तो युवारी मसक मैलन दुनिया के सबसे महंगे फल वा खरबूजों में से एक माना जाता है। वैसे दोस्तो अगर आपके पास पैसे होते तो आप कौन सा पल खाना सबसे ज़्यादा पसंद करते हमें कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही कुछ रोमांचक वीडियो के हमारी इस वीडियो को लाइक करें और बैल आइकन को पैस करना कुलकुल बेना भूलें।